Hello Dosto, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे hobbies के बारे में। दोस्तों ये क्वेश्चन जनरली interview में पूछा ही पूछा जाता है और अगर नहीं भी पूछे तो आप इसको इंट्रोडक्शन के अंदर अपना मेंशन कर दो ताकि इससे दो तीन क्वेश्चन आ जाएं और इस क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर करके जाओ ताकि वो जो दो तीन क्वेश्चन है वो आपके लिए कॉन्फिडेंस का काम करें कि उनको आप अच्छे से तैयार करके गए हो, अच्छे से आप बोलोगे तो आपका जो है कॉन्फिडेंस वहाँ पे बूस्ट हो जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। ये मेरा नाम है, मैं पीओ था इससे पहले ओबीसी बैंक में और अब पीएनबी बन चुका है और बैंक ऑफ बड़ौदा और सर्व हरियाणा ग्रामीण बैंक में उससे पहले सिलेक्शन हुआ था मेरा। प्रेजेंटली मैं Ministry of Defence में जॉब कर रहा हूँ। तो चलिए मेन मुद्दे पे आते हैं अपने hobbies वाले पे। देखिए दोस्तों सबसे पहले तो hobbies को समझ लेते हैं। लोग ना hobbies स्ट्रेंथ आपस में मिक्स कर देते हैं। हॉबी ना it is an activity और it is an interest और pastime that is undertaken for pleasure और रिलैक्सेशन और done during one's own leisure time. समझ गए? मतलब मज़े के लिए जो आप चीज़ करते हो या अच्छा पास टाइम के लिए जो करते हो या आप जिसका जिसमें आपका इंटरेस्ट है उसको हॉबी बोलते हैं। लोग स्ट्रेंथ को हॉबी में घुसा रहे हैं, हॉबी को स्ट्रेंथ में घुसा रहे हैं, समझ ही नहीं आ रहा है लोगों को। अच्छा, पर्पज़ क्या है? नो your character. वो जानना चाहते हैं कि आपका चरित्र कैसा है। वो चरित्र आपकी हॉबी से ही डिसाइड होगा ना यार। पास टाइम में आप दारू पियोगे तो आपके चरित्र के बारे में कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है। तो इसी तरह आपकी hobbies से वो डिसाइड कर रहे हैं। Will it harm और बेनिफिट बैंक। जैसे अभी जो एग्जांपल दिया that will harm the bank very you know rigorously. तो वो इससे देखना चाह रहे हैं कि आपकी हॉबी से बेनिफिट होगा या हार्म होगा और उससे ये डिसाइड कर रहे हैं are you right fit for the job और नॉट. ठीक है, अब कुछ टिप्स जो कि मैं हमेशा बात करता हूँ, क्योंकि किसी भी चीज़ को लेके अगर आपको पहले टिप्स और गाइडलाइंस नहीं बताना तो आप अच्छा आंसर फ्रेम अप कर ही नहीं सकते। इसलिए हमेशा टिप्स को पहले बताता हूँ और काम की चीज़ें बाद में बताता हूँ। देखिए कोशिश करिए हर जगह जो मैं बोलता हूँ जेन्युइन हो तो वो बोलिए, क्योंकि वो ना आपकी पर्सनैलिटी के अंदर दिखेगी जो आपकी जेन्युइन होगी। और अगर आप कोई एड ऑन बोल रहे हो और वो आपकी पर्सनैलिटी के साथ मैच नहीं करती, वो एक नेगेटिव पॉइंट है। तो जो भी आप बोलो वो आपकी पर्सनैलिटी के साथ मैच खाती चाहिए, खाती होनी चाहिए। अब फैब्रिकेट करो अगर नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है कि आप ये तो कहोगे नहीं कि जी कोई भी हॉबी नहीं है, तो उसको फैब्रिकेट करना पड़ेगा और उसके बारे में डीप क्वेश्चन प्रिपेयर कर लो, पूरा डब्ल्यू एच फैमिली तैयार कर लो उस हॉबी के बारे में, ताकि वो जो मर्जी पूछे वो आप बता सको। Insert it into introduction. Introduction के बारे में मैंने एक वीडियो बनाई है अल-, अलग से कि एक से दो मिनट के अंदर ख़त्म हो जानी चाहिए इंट्रो आपकी, और उस इंट्रो के बीच में ही आपको अपनी hobbies भी घुसानी है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन फॉर्म अप करवाना है आपको। आपको इंटरव्यूअर को ट्रैप करना है, आपको खुद को ट्रैप नहीं होना है। And how it will help banking career, जो भी हॉबी है उसके बारे में ये आंसर तैयार होना चाहिए आपका कि वो बैंकिंग करियर में आपको कैसे हेल्प करेगी। And should not contradict your strength और पर्सनैलिटी। देखिए वैसे स्ट्रेंथ नहीं आएगा यहाँ पे, सिर्फ पर्सनैलिटी आएगा, वो वीकनेस के लिए लिखा गया था। आपकी पर्सनैलिटी के साथ ना वो कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करनी चाहिए। आपकी हॉबी रनिंग है, फैट आपका कुछ और कह रहा है, ये ना हो, समझ रहे हो, इस तरह का कॉन्ट्राडिक्शन नहीं होना चाहिए।
अच्छा, हॉबी के बारे में चार पॉइंट है, इसको डिफाइन कर लो। आपकी जो जेन्युइन हॉबी है वो कैसे स्टार्ट हुई थी, ऐसा तो है नहीं कि माँ के पेट से सीख के आए थे, वो स्टार्ट हुई होगी कभी ना कभी। तो उसकी रियल लाइफ यूटिलिटी क्या है और how it will help banking, ये है जेन्युइन जो आपकी हॉबी है। क्योंकि वो मुझे नहीं पता तो मैं इन पॉइंट्स को डिफाइन नहीं कर सकता किसी भी तरह। तो आपको जो भी है वो उसको इस सांचे में फिट कर लो आप उसको। अब आप चले जा, चल जाते हैं कि भाई जो मैंने क्या मेंशन किया था, मैंने अपने इंटरव्यू में मैंने बोला था कि diary writing is my hobby. देखिए बहुत ही वाहियात है वैसे तो, बट मैंने इसलिए बोला था क्योंकि मैं अच्छे से प्रिपेयर करके गया था, इसको प्रिपेयर करके गया था और मेरे को पता था इसमें क्वेश्चन क्या बनेंगे, उनके आंसर मैंने अच्छे से तैयार कर रखे थे। अब जब क्वेश्चन पे आंसर, आंसर पे क्वेश्चन, क्वेश्चन पे आंसर दिए जा रहा है ना बंदा, तो इंटरव्यूअर आपसे इम्प्रेस हो जाता है और मार्क्स जो है ना वो आपको दे देगा अच्छे। तो डिफाइन करने के टाइम पे मैंने बोला था I maintain my personal diary, ये मेरी लाइक हॉबी है, खाली होते ही जस्ट दस पंद्रह मिनट मिलती मुझे लगता है कि कुछ लिख लेता हूँ। How it started, इसके अंदर मैं फिर अपना हिंट मैंने उसके अंदर डाल दिया कि जी मैंने तो इंग्लिश इंप्रूवमेंट के लिए किया था। At some point of time my English was very weak after twelfth, so when I entered into college I try to find like find out the solution. So they told me either write in English, talk in English और डिस्कस इन इंग्लिश। ये दोनों में मैं कंफर्टेबल नहीं था, so I try to write it down और स्टार्ट इस तरह हुआ था, but over the time it became my companion. ठीक है, रियल लाइफ यूटिलिटी में मैं इस पॉइंट को यूज़ कर गया था। वो बोले कि इससे आपको हेल्प क्या मिलती है, I am trying to improve myself each passing day. कि भैया मैं पीछे देखता हूँ, कल की डायरी मैंने मान लो दस दिन के बाद पढ़ी, दस दिन के बाद जो आज की जो कहानी है वो मैं देखूंगा तो मेरे को लगेगा यार यहाँ पे तुझे ये नहीं करना चाहिए था, तुझे इस तरह करना चाहिए था। तो वो ना एक एनालिसिस का पॉइंट बन गया। और how it will help banking, तो मैंने उसको ना उस हॉबी को इस तरह बना दिया कि मैं कस्टमर्स को और स्टाफ को भी अच्छे से एनालाइज कर पाऊंगा, क्योंकि अब मेरी एनालिटिकल स्किल्स बढ़ गई हैं, इम्प्रोवाइजेशन स्किल्स बढ़ गई हैं। दूसरा, मैं स्ट्रेस फ्री रहता हूँ ये हॉबी की वजह से। स्ट्रेस फ्री रहूँगा तो मैं एक अच्छा टीम लीडर बन पाऊँगा, अच्छा टीम प्लेयर बन पाऊँगा। ठीक है, तो ये मैंने उन चीज़ों को यूज़ किया था कि बैंकिंग को कैसे हेल्प करेंगे। अब चलते हैं, आपकी मान लो कोई भी हॉबी नहीं है तो अब मैं आपको तुक्के मारने की जगह दे रहा हूँ, मसाला दे रहा हूँ अब मैं आपको। सबसे पहले तो आप कोई भी स्पोर्ट्स की एक्टिविटी उठा लीजिए, करते हो तो बढ़िया है, इन पॉइंट में हो सकता है आपके साथ कोई मैच भी खा रही हो, बट इन जनरल बता रहा हूँ, कोई भी स्पोर्ट्स की एक्टिविटी पकड़ लीजिए। बट जो भी बोलो उस हॉबी का, भाई ये स्पोर्ट्स मेरी हॉबी है, तो आप उसको बोलोगे कि उसके बारे में पढ़ोगे ये जेनेसिस कैसे हुआ था, वो गेम जो है वो शुरू कैसे हुआ था, बेसिक्स लेमैन की लैंग्वेज में।
उस गेम से रिलेटेड सारी टर्मिनोलॉजीज पता होनी चाहिए। नो बॉल की डेफिनेशन क्या है, फ्री हिट की क्या है, अगर आपने क्रिकेट बॉल रखा और ये नहीं पता that's a negative. Current situation में उसके बारे में क्या चल रहा है वो आपको पता होना चाहिए। आपकी हॉबी है और करंट अफेयर में उसके बारे में कुछ आया है आपको नहीं पता, that means that is not your hobby. इसका मतलब आपने फैब्रिकेट किया था या आप अपनी हॉबी को लेकर सीरियस नहीं हो। जब आप अपने फेवरेट इंटरेस्ट को लेकर सीरियस नहीं हो तो बैंकिंग को लेकर कैसे सीरियस होगे। इस तरह से ना चेन लिंक होती है वहाँ पे, तो इन चीज़ों को ध्यान रखना है। करंट की एक्टिविटी पता होनी चाहिए और इंडिया के साथ रेलेवेंस ज़रूर पता होनी चाहिए। अभी मान लो आ, कोई भी गेम चल रहा है, रेसलिंग में आप हो, रेसलिंग में इंडिया रेलेवेंस में अभी कुछ डब्ल्यू एफ आई का कुछ झगड़ा चल रहा है, प्लेयर्स ने उसके अगेंस्ट आवाज़ उठाई है, आपको पता होना चाहिए अगर आप रेसलिंग या किसी भी इस टाइप के स्पोर्ट्स में इंटरेस्टेड हो या आपने हॉबी में बोला है तो। सबसे पहले अब आ जाते हैं, ये तो मेन मेन पॉइंट होगी। वो कहेंगे जी डिफाइन करो कि किस लेवल पे खेल रहे हो, आपकी क्या अचीवमेंट है, उनके आंसर आपको तैयार होने चाहिए। हाउ इट स्टार्टेड, कब से शुरू करी थी भाई, किससे इंस्पिरेशन मिली थी, भागने की इंस्पिरेशन जी मिल्खा सिंह से मिली थी, कब देखा, मूवी में देखा था, उससे पहले भी पढ़ा था कभी। रियल लाइफ यूटिलिटी क्या है, फिजिकली फिट रहूंगा जी, ये ये आप किसी भी स्पोर्ट्स में घुसा सकते हो इसमें। फिजिकली फिट रहूंगा तो मेंटली फिट रहूंगा, मेंटली फिट रहूंगा तो इलनेस कम होगी, इलनेस कम होगी तो मेरा काम करने का स्टेमिना ज़्यादा होगा, तो ये सब चीज़ों का मेरे को बेनिफिट मिलेगा। How it will help banking, banking में ये सारे पॉइंट इधर से घुमा के इसमें वापस डाल दो। मैं जी पंक्चुअल हूँगा, एक्टिव रहूँगा, लीव कम लूँगा और औरों को भी इंस्पायर करूँगा। So that's how you concluded your hobby into the advantage of the bank, है ना। मतलब हॉबी तो आपकी थी पर फ़ायदा बैंक का करवा दिया आपने। So that's how you have to convert it. अच्छा, लिसनिंग टू म्यूज़िक ना, ये बोलते ज़रूर हैं लोग, वो ऐसे ही बोल देते कि जी मैं कभी कभार गाने सुन लेता हूँ। यार वो हॉबी नहीं है, वो तो आप गाने सुन रहे हो वैसे, बट अगर हॉबी में बोल रहे हो ना तो इसका सब कुछ पता होना चाहिए, जेनेसिस पता होना चाहिए आपको, सिंगिंग लाइक म्यूज़िक की शुरुआत क्यों हुई थी, थोड़ा उस पार्ट पे जाओ, थोड़ा फिलोसॉफिकल बनो उसमें। आपका फेवरेट पर्सन मतलब सिंगर कौन है, कौन से टाइप का म्यूज़िक सुन सुनते हो, जॉनर क्या है आपका, किसी और इन दोनों चीज़ों से स्पेसिफिक रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ सकता है। आपका सिंगर कौन है, फिर उसका म्यूज़िक क्या है, या आपका म्यूज़िक कौन सा है, उसको गाया किसने था, उसके बारे में फिर से पूछने लग जाएंगे। इस तरह के क्वेश्चन रोटेट होते हैं। और करंट में कुछ ताज़ा तरीन कुछ उस मामले में चल रहा है क्या, वो ज़रूर पढ़ के चले जाना। अच्छा, how it is how it is even hobby, ये हॉबी भी कैसे है, तो आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा म्यूज़िक आपकी हॉबी कैसे है, ये स्टार्ट कैसे हुआ था, वो तो सबको पता है, वैसे ही सुनते सुनते हो जाता है, इसमें कोई खास रेलेवेंस नहीं थी बट पूछ सकते हैं। रियल लाइफ यूटिलिटी, इसका बड़ा काम है। वो पूछेंगे जी गाने सुनने का फ़ायदा क्या हुआ, जी मेरा स्ट्रेस काफ़ी कम होता है, स्ट्रेस काफ़ी कम होता है, प्लस मैं इंस्पायर होता हूँ, इंस्पायर होता हूँ, मोटिवेटेड होता हूँ, डेडिकेटेड हो जाता हूँ, ब्ला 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 ब्ला, वही पूरा ना साइकिल चला दिया करो, इससे ये फ़ायदा होगा, इससे ये फ़ायदा होगा, इससे ये फ़ायदा होगा, इससे ये फ़ायदा होगा। मतलब उसको लगे तो कि चलो कोई बात नहीं, हो सकता है ब्लफ कर रहा है बंदा, ब्लफ नहीं, हो सकता है वो कहानी बना रहा है, बट कहानी अच्छी बना रहा है, कहानी में मज़ा आ जाए शायद उनको।
क्रिएटिव आर्ट बोल सकते हो कुछ भी, जैसे writing, singing, acting, drawing, blogging, vlogging, TikTok मत बोलना भाई, तो ये सब बोल सकते हो। डिफाइन करो उसको, how it is a hobby of yours, how it started, मतलब स्टार्टिंग का भी तो कोई रीज़न होगा ना, कोई मोमेंट आया हो, कोई पल आया होगा आपकी ज़िंदगी में जब आपने गाना शुरू कर दिया, वो वाले टाइप मत बताना वहाँ पे। रियल लाइफ यूटिलिटी है जो, वो क्या है उसकी, आप अपने आप को इम्प्रूव करते हो या उसका मतलब उस चीज़ से क्या क्या इन चीज़ों में से क्या निकाल रहे हो आप इस आर्ट में से, ये सारी जो टाइप की आर्ट है इनमें से कोई कुछ तो फ़ायदा हो रहा होगा ना आपको, करियर में, फन में, हैप्पीनेस में, कुछ तो हो रहा होगा ना। और बैंकिंग को कैसे हेल्प करोगे, तो दोस्त इसकी कहानी आपको खुद बनानी पड़ेगी। अब एक्टिंग से बैंकिंग को कैसे लिंक करोगे, छोटी मोटी कहानियाँ आपको तैयार करनी पड़ेंगी। कुकिंग का बड़े लोग बोल देते हैं, फंसोगे बेटा इसमें तुम, <laughs> मजाक कर रहा हूँ। इसका जेनेसिस कैसे हुआ था आप, और particularly if you are a male तो उस तरह के आंसर्स के लिए तैयार रहो कि कल को आप खाना बनाओगे, आपकी बीवी ये कहेगी आके खाना बनाओ, आप तैयार होगे, और वो कहेगी जी मेरा खाना पहले होना चाहिए, तो आपको कैसा लगेगा, वैसा लगेगा, उस टाइप के थोड़े ना वुमेन एम्पावरमेंट के इर्द गिर्द घुमा सकते हैं उस कहानी को। अच्छा, टर्मिनोलॉजीज क्या हैं कुकिंग में भी, करंट में क्या चल रहा है, मतलब ये मास्टर शेफ वगैरह कुछ भी पूछ सकते हैं, मतलब उनके दिमाग में कुकिंग के नाम पे वही आदमी नजर आता है, वो टोपी वाला, नाम मेरे को भी ध्यान नहीं आ रहा है। और इंडिया की रेलेवेंस जो है वो क्या है उसके साथ, डिफाइन करो भाई, किस लेवल पे परस्यू कर रहे हो, अचीवमेंट क्या है आपकी, आपको किससे इंस्पिरेशन मिली थी, या आंटी ने ज़बरदस्ती चाय बनवानी शुरू कर दी थी आपसे। रियल लाइफ यूटिलिटी बताओ इसकी, क्या फ़ायदे हो सकते हैं, मुझे तो नहीं पता भाई कुकिंग के क्या फ़ायदे होंगे। और बैंकिंग को कैसे हेल्प लाइक इंस्पायर करोगे या एंटरटेन करोगे, क्या करोगे आप उसका, ये थोड़े से ना दो तीन क्वेश्चन अपने अकॉर्डिंग तैयार करने पड़ेंगे आपको, अगर आप कुकिंग बोलने वाले हो तो, क्योंकि मेरी नहीं है तो यार मैं क्या ही बताऊँ इसके बारे में। हाँ, ये दो तीन एक्टिविटी हैं जो आप बोल सकते हो कि भाई रनिंग किसी की हो सकती है, जिम में जाना किसी की हो सकती है, योगा हो सकती है। देखिए उसके पीछे ना ये पर्सनल रीजंस होते हैं, मतलब आपकी अपनी इंस्पिरेशन होती है, तो आपको अपने अकॉर्डिंग आंसर करने पड़ेंगे। बट हाँ, इनके जेनेसिस जरूर पूछे जा सकते हैं, पर्सनल के अलग हैं ये, क्योंकि ये पब्लिक डोमेन की चीज़ें हैं। इसका जेनेसिस कैसे हुआ था योगा का, योगा की टर्म कैसी है, वो कितने तरह के आसन होते हैं। योगा कह रहे हो आप, आपको आसन का कुछ नहीं पता, प्राणायाम का आपको कुछ नहीं पता, ये मत करिए। करंट में कुछ नया चल रहा है क्या, कहीं रिकग्नाइज किया गया है इसको, यूनेस्को ने कुछ कहा है या कुछ इसके बारे में कुछ हुआ है, इंडिया की रेलेवेंस क्या है, उस तरह से ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। डिफाइन करो भाई किस लेवल पे इस हॉबी को परस्यू कर रहे हो, ये जनरली हर हॉबी के बारे में पूछ लिया जाएगा। आपकी कोई अचीवमेंट है इसकी, कभी पार्टिसिपेट किया है, कब स्टार्ट हुई थी, इंस्पिरेशन किससे मिली थी, रियल लाइफ यूटिलिटी जो है इसकी वो क्या है, फिजिकली फिट रहोगे, मेंटली फिट रहोगे, इलनेस, स्टेमिना। देखिए मैं जो आपको चीज़ें बता रहा हूँ आपको लगेगा यार हर चीज़ के बारे में इतना थोड़े पढ़ना होता है। दोस्त मुझे नहीं पता वहाँ पे किस पॉइंट के बारे में पूछा जाएगा और आपको भी नहीं पता। आप इतना कॉन्फिडेंट होकर चले जाओ योगा के मैंने चार आसन पढ़ लिए, क्या ही पूछेगा, योगा में फिट रहता हूँ ना बेटा।
वहाँ पे ऐसा नहीं होने वाला है। वहाँ पे हो सकता है एक पूरा रामदेव बैठा हो कि जो मतलब सुबह शाम करता ही ये काम हो, और उसको अगर आपने योगा बोल दिया ना, वो आपकी बखिया उधेड़ देगा अगर आपको आंसर नहीं आता होगा तो। इसलिए कह रहा हूँ जितना तैयार करके जाओगे ना, हो सकता है उसमें से सौ में से एक ही पॉइंट पूछा जाए, बट आपका एक पॉइंट का जो आंसर होगा ना, वो आप सामने वाले को कितना इंप्रेस कर सकता है वो आपको आइडिया है नहीं अभी। इसलिए आप ऐसा सोच सकते हो अगर सोच रहे हो तो। अच्छा, बैंकिंग को कैसे हेल्प करेगी? वही पंक्चुअल, एक्टिव, लीव कम लूँगा, इंस्पायर होगा स्टाफ भी। एडवेंचरस एक्टिविटी बोल सकते हो, माउंटेन माउंटेनियरिंग, फोटोग्राफी या कोई भी और मिसलेनियस आप अपने मन से बोल सकते हो। पहले तो उसको डिफाइन कर दो जी, माउंटेनियरिंग आपकी हॉबी कैसे है, और स्टार्टेड, how it started, तो वो मोमेंट कब था कि जब आपको पता चल गया कि पहाड़ ही आपका जीवन है, वो रीज़न क्या है, वो कारण क्या है आपकी उस हॉबी का, और रियल लाइफ यूटिलिटी क्या है। आप अपने आप को इम्प्रूव करते हो, एनालिसिस आपका इम्प्रूव होता है, स्ट्रेस आपका कम होता है, करियर में आप कुछ बनना चाहते हो, फन टाइप आपके लिए कुछ एक्टिविटी है वो हैप्पीनेस के लिए कर रहे हो वैसे ही, और बैंकिंग को कैसे हेल्प करेगी वो, ये ज़रूर है। चाहे आप जो मर्जी करो, बैंकिंग को हेल्प करो, एटलीस्ट आंसर्स के अंदर तो करो बॉस एक बार। नहीं, आप अच्छे एम्प्लॉय बनोगे मुझे पता है। कंक्लूजन बताता हूँ मैं दो तीन इन चीज़ें। एक तो डिटेल में प्रिपेयर कर लो, कितनी बार बोलना पड़ेगा पता नहीं मुझे। फॉलोअप क्वेश्चन आएंगे। अगर आपको नहीं पता उस हॉबी के बारे में, मान लो उन्होंने योगा के बारे में कुछ पूछ लिया आपसे, ये पूछा जा सकता है इसीलिए ये पॉइंट डाला था। मान लो कुछ पूछ लिया आप ही की हॉबी के बारे में और आपको आंसर नहीं पता, तो आपको ये बोलना है sir I am not able to explore it at that level as of now. Hobby तो है मेरी बट मैं उस लेवल पे एक्सप्लोर नहीं कर रहा हूँ, अभी मैं अपने करियर को प्रेफरेंस दे रहा हूँ। ये वो है जब आप किसी ट्रैप में फंस जाओगे ना, ये ट्रैप से निकलने का रास्ता दिया मैंने आपको। और दूसरा ये पूछ सकते हैं, क्या आप उस चीज़ को करियर की तरह देख रहे हो क्या, उस गेम को, उस एडवेंचर एक्टिविटी को, या उस रनिंग को, जिमिंग को, किसी भी चीज़ को। तो आपको ये नहीं कहना है कि आप सोचोगे, आप बोलोगे no sir it is just a hobby. क्योंकि अगर आपने वो बोल दिया तो आप डिविएटेड हो अभी भी, मतलब बैंकिंग अभी भी आपने राइट चॉइस नहीं की है। और अगर ऐसा होता, मान लो अगर वो कहता फिर भी हो सकता हो सर, अगर ऐसा हुआ होता ना तो I would have done a lot till this time, उसके बारे में मैं बहुत कुछ कर चुका होता। तो इसका मतलब ये है कि ये मेरी हॉबी ही है, ये मैं इसको करियर की तरह परस्यू नहीं कर रहा हूँ। तो दोस्तों काफ़ी सारी वीडियोस मैं इसमें से बना चुका हूँ, ये बची है अभी, और लास्ट में ये दो बचे हैं, एक दो शायद ये बची है। तो ये सारी वीडियोस मैं बना चुका हूँ। कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछिए अगर आपके कोई डाउट है तो। और दोस्त जो वीडियो में बता रखा होता है ना, वो कोशिश करिए एक बार वीडियो को दोबारा देख लीजिए, क्योंकि क्या होता है फिर आपके रेलेवेंट कमेंट रह जाएंगे, क्योंकि मेरे को आंसर करने में मेरे पास भी लिमिटेड टाइम है। और वीडियो को ना थोड़ा लाइक कर दिया करो यार, शेयर कर दिया करो, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो मतलब मान के चलो टेन परसेंट लोग भी सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, कंटेंट सारे देख रहे हो, मज़ा सबको चाहिए है। तो चलो सब्सक्राइब वगैरह कर लिया करो और thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत। और हाँ, टेलीग्राम चैनल वीकेंड तक आ जाएगा, ठीक है।